नमस्कार दोस्तों, samajwadi party के एक MLC प्रत्याशी ने Bjp दलित और पिछड़ा वर्ग के नेताओं को एक लेटर लिख दिया है और इस लेटर में उन्होंने सम्मान की खातिर वोट देने की मांग कर डाली है। असल में दोस्तों, uttar pradesh के दो MLC सीटों के लिए chunav होने वाले हैं। इन दोनों सीटों पर भारतीय जनता पार्टी और samajwadi party ने अपने अपने प्रत्याशी उतारे। सपा की तरफ से राम जतन राजभर और रामकरण निर्मल को उम्मीदवार बनाया गया है। इसी बीच सपा के MLC प्रत्याशी ने एक लेटर लिखकर Bjp के पिछड़े और दलित विधायकों से उनका समर्थन मांग लिया। वो मांग कर रहे हैं कि सभी नेता अपनी अंतरात्मा की आवाज सुनकर उनको वोट दें। सरकार में पिछड़े वर्ग से आने वाले उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य हैं। उनके साथ साथ Bjp के सहयोगी पार्टी अपना दल के वरिष्ठ नेता और प्रदेश के कैबिनेट मंत्री आशीष पटेल हैं। मंत्री स्वतंत्र देव सिंह, अनिल राजभर, लक्ष्मी नारायण चौधरी और दिनेश खटिक, साथ में सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर को भी ये लेटर मिला है। दोस्तों, उनका कहना है कि सपा पिछड़ों और दलितों के उत्थान के लिए काम कर रही है और उन्हें बढ़ावा दे रही है, इसीलिए विधान परिषद उपचुनाव में सभी विधानसभा सदस्यों को अपने सम्मान की खातिर समाजवादी प्रत्याशियों का समर्थन करना चाहिए। दोस्तों, इस अपील में यह भी लिखा गया है कि Bjp की सामाजिक नीति में खोट है। Bjp में गरीबों दलितों के लिए कोई जगह नहीं है। Bjp ना तो सबका साथ चाहती है और ना ही सबको लेकर चलती है। और तो और भाजपा पिछड़ों, अनुसूचित जाति और जनजाति के आरक्षण की विरोधी है, लेकिन सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष akhilesh yadav भारतीय संविधान और लोकतंत्र को बचाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। इसीलिए सभी दलित पिछड़े नेताओं को एकजुट हो जाना चाहिए। दोस्तों, ऐसा पहली बार हुआ है जब samajwadi party की तरफ से ऐसा कोई लेटर लिखा गया है और अपने लिए वोट मांगी गई है, वो भी विपक्षी नेताओं से। ऐसे में देखना होगा कि Bjp इस लेटर का क्या जवाब देती है, जवाब देती भी है या नहीं। आपको क्या लगता है हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।
दोस्तों, यूपी की धुआंधार राजनीतिक खबरों के लिए Bharat ek soch को सब्सक्राइब जरूर करिए और बगल वाली घंटी जरूर दबाइए, क्योंकि अगर आप एक बार नोटिफिकेशन बेल दबा देंगे तो आपको हमारे नए वीडियो की सूचना बिल्कुल मुफ्त में मिल जाएगी और आप जब चाहे जानकारी से भरा वीडियो अपनी मर्जी के मुताबिक देख पाएंगे। चलते हैं, जय भीम, जय भारत।